है अबरेवन और वेलकम बेक टू माई चैनल साधिया जेना आज हम गाई एक बहुती साथ ब्यूटिफुल बेक हैंड मेहने डिजाइन को क्रियेट करेंगे उसके साथ बहुती जादा इजी और ब्यूटिफुल एलिगेंट एक ग्रिड डिजाइन शेर करेंगे चेक्स की डि आपर आज में बोलड फ्लावर से स्टार्टेंग करती हों हमने यहां पर कोई शेडिंग रोज को क्रियेट नहीं किया हमने एहां पर बॉल्ड वाले हमारे फ्लावर को जो है वो ऐ ख्रीड क्रियेर यह बहुत ही ज़ादा beautiful लगते है इस तरीके के flower जब color आता है और flower के create हो जाने के बाद आपको इसे simply इस तरीके से borderline को create कर देना है आप जब भी bold flower create करते हैं बहुत से designs में borderline नहीं होती लेकिन अगर आप borderline को create करोगे तो वो other element से separate नज़र आएगा और आपकी design बहुत ही ज़ा कर दे आफ मैं आ पे हमस करेक्ट किया है और लाइट लाकी कॉम्बिनेशन को ध्यान मेरख रखते हुए साथ में में आपर आल-टाइम हमारे लिवस को क्रेट करूंगी हमने बहुत ही जादा डिजाइन को सेम वाले हमारे element के साहथ क्रेड किया है अगर आप मेरे regular व्यूवर हो जो मेरे classes attend करते हो तो I'm sure अब तक आपको बंचिस बनाने तो ज़रूर से आ गई होंगे कि मैं किस तरीके से लाइट डा के combination के साथ बंचिस को create करती हूं और फिर उन बंचिस की में placing करके design को create करती हूं बहुत ही simple है सिर्फ आपको technique की जरुत है मेहदी को create करने के लिए और यहाँ पर अब मैंने यहाँ पर हमारे board leaves को कर दिया है create board leaves, juicy leaves, dancing leaves या खजूरी जो हम बोलते हैं छोटी वाली leaves की winds आपकी design में चार चान लगाती है तो जरूर उसे create करना चाहिए अब यहाँ पर एक belt को create कर रही हूँ, board वाले belt को उसे उपर की तरफ भी hums करेंगे और नीचे की तरफ भी hums करके fill कर देंगे अब मैंने यहाँ पर leaves को create करके as it is my favorite thing कि मैं यहाँ पर shading कर रही हूँ वापस से एक simply flower को create करेंगे इस flower को हमने हमाई design बहुत टाइम के बाद यूज किया है लेकिन यह उतना ही सदा beautiful लगता है आप देख सकते हो shading को complete की है मैंने हाँ पर shading के साथ as it is boldness complete कर देंगे अब मैं हाँ थोड़े से हमारे elements को create कर रही हूँ हमारे spirals को वापस से हम यहाँ पर हमारे कुछ basic से elements को create कर रहे है अब यहाँ पर मैं सेंटर में एक हार्ट शेप को create करूँ की बिकोज एक हार्ट शेप मेरे design है as you can see guys कि मैंने इसे border line दे दिया है आपको किसी भी पार्ट को highlight करना हो तो simply आप उसे एक border line दे दे और इंसा इसे बोल कर दे तो वो पार्ट अच्छे सा highlight होगा आपकी design में कर सकते हूं अब मैंने इसे lines के साथ next वाले हमारे flower के साथ अटेच किया है अब मैं यहाँ पर डॉट वाले चेक्सिस क्रीट को create करूँगी यह बिल्कुल एक knitting grade की तरह नजर आता है जब color आता है तो यह बहुत ही सदा एक easy option है अगर आपको चेक्सिस को create करना हो अब आप देख सकते हो कि यहाँ पर मैं वापस से हम्स को create करूँगी और इस design को मैं extend करूँगी हमारे middle finger की तरफ हम first finger की तरफ भी ले जा सकते थे लेकिन यहाँ पर मैं middle finger की तरफ ही हमारे design को extend करूँगी मैंने यहाँ पर two layer वाले spiral को create किया है जिसके जो हमारे जगे है जो हमारा area है पाम का वो बहुत ही जादा जो ही वो cover हो गया है तो बहुत महनत भी नहीं लगती है लेकिन अगर आप अपके हाथ के small parts में wrist के पास या कहीं पर भी आप इस तरीके से double layer वाले spiral को create करोगे तो आप कोई और element वहाँ पे नहीं ले पाओगे तो आपके design में जादा elements नहीं होंगे तो वो बहुत ही जादा common नजर आएगी attractive नहीं नजर आएगी you can see कि मैंने इस तरीके से leaves को create किया bold और उसके बाद मैंने हमाई light element हमारे circle वाले spirals को create कर दिया and साथ में मैंने यहाँ पे middle finger की middle में ही मैंने हमारा bold flower जो है वो create किया है तो design बहुत attractive लग रही है as you can see के layer वाले जो spiral है जो मुझे परसनली बहुत पसंद है वो मैंने यहाँ पे create किया है as a supportive element not filler element तो आप ऐस a supportive element भी इससे create कर सकते हो आप देख सकते हो किस तरीके से मैंने बनाया है and वापस से मैं यहाँ पे netting checks को ही हमारे create करूं की dot वाले netting checks को बहुत ही attractive लगते है इस तरीके से मैंने यहाँ पे create कर दिया और middle finger को मैं यहाँ पे create कर रही हूँ with the help of border line अब जो हमने flower में इस तरकी से shading कर दी है shading के बाद as it is flower को हम bold करेंगे इसका inside part भी थोड़ा सा bold करेंगे अब बनाते हैं हम हमारे beautiful checks तो सबसे पहले मैंने इस तरीके से double double line के साथ हमारे checks को create किया है आप देख सकते हो कि मैं lines को किस तरीके से create कर रही हूँ फिर मैंने इसे square elements की तरीके से दूसरी साइट से भी create कर दिया था और finger की design में इस तरीके से borderline को create कर दिया है मैंने अपने classes के वीडियो में आप चैक्सेस को के से create कर सकते हो यह मैंने आपको महाँ पर सिखाया है तो आप जरूर देखिएगा क्योंकि जब हमारे काजु कत्री में मन जाते हैं हमारे जब checks के shapes तो बहुत बुरे लगते हैं तो टिप मेंने share कि है कि आप किस तरीके से इसे square बना सकते हो तो यहाँ पर मैंने जो है finger की design को इस तरीके से complete किया है हमारी last वाली finger को साथ ही में हम हमारी next finger को second last को भी इस finger को इस तरीके से complete करेंगे अब guys आप देख सकते हो कि मैंने इस तरीके से square को border line किये है सारे square को हम border line कर देंगे और इस तरीके से बोल्ड करने के बाद हमारे चेक्सिस को इस तरीके से नजर आएंगे आप चाहो ताब इसे इस तरीके से खाली भी रख सकते हो यह बहुत ही ज़्यादा square और beautiful नजर आ रहे हैं आप देख सकते हो कि कितने attractive यह लग रहे है तो आप अगर चाहो तो आप इस यह जब हम इससे फिल करेंगे आपको वह चेक्सिस अच्छे लग रहे है तो मैंने fingers को create कर दिया अब मैं इस तरीके से चेक्सिस में lines को create करूंगी अब जो हमारी design पूरी तरीके से complete हो चुकी है अब comment section में comment करके जरूर से share करेगा कि आपको इडिजन कैसी लगी मिलता है next video मैं thank you so much